Hello dear students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे worksheet number forty eight for class ninth, subject social science है। और ये worksheet आपके लिए twenty first of December two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है स्टूडेंट्स उसमें हम चैप्टर टू जो है कंटिन्यू करेंगे, socialism in Europe and Russian revolution. ठीक है, सो worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, देखिए क्या दिया गया है। फर्स्ट worksheet में हमने पढ़ा था कि जो रशियन जो समाज था वो अठारहवीं सदी में तीन वर्गों में बटा हुआ था। ठीक है, उसमें सबसे पहले कौन थे? उसमें सबसे पहले थे कंजर्वेटिव्स। कंजर्वेटिव्स कौन थे? जो कि चेंज को रेजिस्ट करते थे। लेकिन जो फ्रेंच रेवोल्यूशन हुआ था उसके बाद उनको आइडिया हो गया था कि चेंज आएगा, लेकिन वो जो है वो चाहते थे कि चेंज जो है वो स्लो हो, एकदम से चेंज ना हो, और वो चाहते थे कि जो पास्ट है उसकी रिस्पेक्ट की जाए। ठीक है, दूसरे थे लिबरल्स। लिबरल्स कौन थे? वो थे जो कि सभी रिलीजन को टॉलरेट जो है टॉलरेट करना चाहते थे, यानी इन the sense कि सभी रिलीजन को रिस्पेक्ट देना चाहते थे। Clear? They wanted a nation which tolerate all religion. एक ऐसा दूसरे थे लिबरल्स। लिबरल्स कौन थे? They wanted a nation which tolerated all religion. एक ऐसा नेशन जहां पर सभी धर्मों का सम्मान किया जाए। ठीक है, तीसरे थे रेडिकल्स। रेडिकल्स कौन थे? They wanted a nation in which government was based on the majority of a country's population. Country की पॉपुलेशन की मेजोरिटी के अकॉर्डिंग जो है गवर्नमेंट हो, ऐसा जो है रेडिकल्स चाहते थे। वो प्राइवेट प्रॉपर्टी के पक्ष में भी नहीं थे। ठीक है, तो और लेकिन कंजर्वेटिव्स जो है वो यहाँ पर बहुत इंफीरियर थे। जो ज़्यादा यहाँ पर दबदबा रहा वो रहा लिबरल और रेडिकल्स का। लेकिन बाद में धीरे धीरे यूरोप में कुछ ऐसे चेंजेस आए जिनके कारण क्या हुआ, जो सोशलिज्म है वो धीरे धीरे क्या हुआ, फैलने लगा। और एटीन सेवेंटीज़ के आसपास तक पूरे यूरोप में ये जो है क्या था, फैल गया था। क्लियर? और जो सोशलिज्म था, हमने पढ़ा था कि सोशलिज्म क्या है। सोशलिज्म है कि जो भी प्रोडक्शन के सोर्सेज हैं उनके ऊपर किसी एक विशेष व्यक्ति का अधिकार नहीं होना चाहिए, पूरे समाज का अधिकार होना चाहिए। ऐसी जो है ये विचारधारा थी सोशलिज्म।
अब यूरोप में सोशलिज्म आने के क्या कारण थे? सबसे मेन कारण की अगर हम बात करें तो वो तो सबसे पहले फ्रेंच रेवोल्यूशन ही था। फ्रेंच रेवोल्यूशन उसने सोशलिज्म को लाने में बीज बोया था, ठीक है, और वो बीज जो है फिर धीरे धीरे क्या हुआ, पेड़ बना और उस पेड़ पे फल भी लगे, जो हम बाद में डिस्कस करेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहला कारण क्या है, that spread of ideals of French Revolution like equality, fraternity and justice in the entire Europe. French Revolution में के जो आप कह सकते हो आइडियल्स थे, लाइक इक्वालिटी है, जस्टिस है, वो सारे यूरोप में वो विचार जो है, वो विचारधारा फैलती चली गई, लोग उनसे प्रभावित होते चले गए। वो भी अपने आप को स्वतंत्र, अपने आप को जो है एक अधिकार स्वरूप देखना चाहते थे। दूसरे कारण की अगर हम बात करें यूरोप में सोशलिज्म के आने में, तो वो था weakening of the nobility and the rise of new nation. ठीक है, जो नए नए नेशन है वो राइज हो रही थे, जिसके कारण उनको अपने राइट्स चाहिए थे। थर्ड थर्ड जो रीज़न है वो है इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन। अब धीरे धीरे क्या था, इंडस्ट्रीज बढ़ रही थी, जिससे कि जो लेबर जो कंडीशन है, लेबर अपनी कंडीशन को सुधारना चाहते थे और बहुत ज़्यादा लेबर थे उस समय, एग्रीकल्चर उस समय बहुत ज़्यादा था वहाँ पर, जिसके कारण लेबर तबका बहुत ज़्यादा था और सभी जो है मिलकर अपनी कंडीशन सुधारना चाहते थे, इसीलिए भी सोशलिज्म जो है वो जड़ें पकड़ गया था। ठीक है, so due to industrial revolution huge change in the condition and number of labour which increase the class struggle with capitalist. ठीक है, जो कैपिटलिस्ट होते हैं, कैपिटलिस्ट कौन थे, पूंजीवादी। अब इंडस्ट्रीज बढ़ रही थी तो जो पूंजीवादी थे, जो कैपिटलिस्ट थे, वो केवल अपना प्रॉफिट देख रहे थे, उनको कोई मतलब नहीं था कि ये गरीब तबका है, मजदूर तबका है, इनके भी इश्यूज होते हैं, नहीं, उनको बस अपना प्रॉफिट कमाने से मतलब था, जिसके कारण उनके बीच में और लेबर तबके के बीच में आपस में टकराव होने लगा। नेक्स्ट है the rise of trade and growth of middle class. जो ट्रेड है वो बढ़ा, ग्रोथ बढ़ी हुई मिडिल क्लास की, क्लियर। उसके बाद जो है newer discoveries of science and development of means of transport, तो न्यू डिस्कवरीज होने लगी साइंस में, डेवलपमेंट होने लगा, मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट बढ़ने लगे, जिससे लोगों के अंदर अपना एक आप कह सकते हो अपने राइट्स के लिए लोगों को समझ आने लगी थी। Now the effect of socialist ideologies of Karl Marx, Friedrich, ठीक है, एंजल्स एंड हीगल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर था। तो ये जो ये जो सोशलिस्ट थे, इन जो आइडियोलॉजीज थी इनकी, ये लोग क्या करते थे, ये लोग अपने आइडियाज़ को स्प्रेड करते थे और लोगों के बीच में अपने आइडियाज़ लेकर जाते थे, जिससे लोग इनसे प्रभावित होते थे। और ये काफ़ी एक आप कह सकते हो कि मेन फैक्टर है सोशलिज्म को फैलाने में यूरोप में। तो ये सारे कारण थे जिनके कारण जो सोशलिज्म है वो यूरोप में फैलता चला गया। मैं आपको बताऊंगी एक न्यू ऐप के बारे में जो स्टूडेंट्स में काफ़ी जल्दी पॉपुलर होती जा रही है। चाहे कोई क्वेश्चन हो, कोई डाउट हो या कोई कॉन्सेप्ट ना समझ आए, बोर्ड्स हो या जी नीट, पढ़ाई में कोई भी दिक्कत आ रही हो तो उसका सॉल्यूशन है filo app. अपने डाउट्स को किसी भी टाइम क्लियर करें in these three easy steps. सबसे पहले इस ऐप को प्ले स्टोर या ऐप स्टोर से डाउनलोड कर लें, अपने फ़ोन नंबर से इजीली साइन अप कर लें, अपने क्वेश्चंस का पिक्चर लें या उसे टाइप करके सबमिट करें और filo आपको सिक्सटी सेकेंड्स में इंडिया के टॉप एक्सपर्ट से लाइव कॉल पे कनेक्ट कर देगा।
आपके क्वेश्चन में आप कहना चाहते हैं कि बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो दो सौ बीस वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है, राइट। इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवन है टू ट्वेंटी। तो ये आपको सिंपल रिलेशन हो गया यहाँ पर। अब अगर कोई आपको और डाउट है तो आप बताइए। No sir, thank you.
So guys, it's just simple. Have any question, just ask Filo. इस ऐप का डाउनलोड लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। So download Filo now. अब देखिए हुआ क्या, by the eighteen seventies socialist ideas जो है वो लगभग पूरे यूरोप में क्या थे, फैल चुके थे, ठीक है। लेकिन अभी भी क्या था कि जो लिबरल थे और जो रेडिकल्स थे उन्हीं का ज़्यादा क्या था, दबदबा था। यानी जो सोशलिज्म था उसको अभी इतनी प्रॉपर जगह जो है वो नहीं मिल पाई थी, ठीक है। Now to coordinate their effort they form an international body name the Second International. तो अपने आइडियाज़ को इफेक्ट में लाने के लिए एक इंटरनेशनल बॉडी का निर्माण हुआ जिसको क्या कहा गया, सेकंड इंटरनेशनल कहा गया। Worker in England and Germany began forming association to fight for better living and working condition. England और जर्मनी में एसोसिएशन जो है वो बनने लगी वर्कर्स की, ठीक है, अपनी कंडीशंस को बेटर करने के लिए। In Germany these association work closely with the Social Democratic Party and helped it to win parliamentary seats. Germany में जो एसोसिएशन है वो बनने लगी और उन्होंने जर्मनी की जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी थी उसको उसका साथ देना शुरू कर दिया। उनको पार्लियामेंट्री सीट जो है वो उनकी दिलवाने में, उनको जो है जीत हासिल करवाने में उन्होंने मदद की। जो छोटे छोटे एसोसिएशन थे, जैसे संगठन बन गए, वो मेन पार्टी के साथ जुड़ गए। मेन पार्टी कौन सी थी जर्मनी की, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी। क्लियर। उसके बाद by nineteen hundred five socialist and trade unionist formed Labour Party in Britain. तो ऐसे पार्टीज बनती चली गई, सोशलिस्ट विचारधाराओं की पार्टी बननी शुरू हो गई। एक पार्टी बनी जर्मनी में सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी, दूसरी पार्टी बनी ब्रिटेन की लेबर पार्टी, ठीक है, और तीसरी पार्टी बनी फ्रांस में सोशलिस्ट पार्टी। तो इस तरह से पार्टी जो है वो बनने लग गई जिनकी जो आइडियोलॉजी थी वो सोशलिज्म था।
Till nineteen fourteen Socialist Party never succeeded in forming government in Europe, but their ideas did shape legislation. देखिए नाइनटीन फोर्टीन तक कोई जो है सोशलिज्म को कोई जगह नहीं मिली थी यूरोप के अंदर। उनके आइडियाज़ केवल आप कह सकते हो कि आइडियाज़ बढ़ रहे थे, लोगों में स्प्रेड हो रहे थे, लेकिन अभी तक उस तरह की कोई कामयाबी नहीं मिली थी, ठीक है, कि वो लेजिस्लेशन में आए। केवल लेजिस्लेशन को जो है इफेक्ट करते थे, लेकिन पूरी तरह से गवर्नमेंट में नहीं आए थे। However the government continue to run by conservative, liberals and radicals. और जो गवर्नमेंट रन हो रही थी वो कंजर्वेटिव, लिबरल और रेडिकल्स ही चला रहे थे, यानी सोशलिज्म जो सोशलिस्ट थे उन उनको अभी कोई भी जगह नहीं मिली थी। और ये जगह मिली थी नाइनटीन फोर्टीन में, जब रशियन रेवोल्यूशन हुआ, ज़ार निकोलस सेकंड को जो है उसको गद्दी से हटाया गया, ठीक है। ये हम नेक्स्ट worksheet में पढ़ेंगे। सो, अब आपको यहाँ पर देखिए क्वेश्चन दिए गए हैं, फोर क्वेश्चन, काफ़ी इजी क्वेश्चन है जो ऑलरेडी हम worksheet में भी डिस्कस कर चुके हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, list the factors which contributed the spread of socialism in Europe. आपको वो फैक्टर जो है वो लिखने हैं जो कि यूरोप में सोशलिज्म को स्प्रेड करने में जिनका कंट्रीब्यूशन है। तो फर्स्ट क्या है, spread of ideals of French Revolution like equality, fraternity and justice in entire Europe. ठीक है, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन के जो आइडियल्स थे वो जो है फैलने लगे। सेकंड देखिए, weakening of the nobility and the rise of new nation. Third है, due to the industrial revolution huge change in the condition and number of labour, industrial revolution के कारण हुआ। Number fourth point, the rise of trade and growth of middle class, middle class की ग्रोथ हुई। नंबर फिफ्थ पॉइंट आप लिखेंगे, newer discoveries of science and development of transport. And number six point रहेगा, the effect of the socialist ideologies of Karl Marx, Friedrich and Engels and Hegel. तो ये जो सोशलिस्ट थे इनकी आइडियोलॉजी वो काफ़ी आप कह सकते हो कि एक फैक्टर रही सोशलिज्म जो आइडियोलॉजी थी उसको फैलाने में। नेक्स्ट देखिए, सेकंड क्वेश्चन है, analyse the role of industrialisation in spreading the ideals of socialism in Europe. Industrialisation का क्या रोल रहा यूरोप में सोशलिज्म को स्प्रेड करने में। So in the expansion of socialism in Europe, industrialisation increase the class struggle with the capitalist. Capitalist के साथ क्लास स्ट्रगल को बढ़ाया। With the drastic change in the number and condition of worker. ठीक है, नंबर के साथ साथ कंडीशन भी वर्कर की जो है वो क्या थी, एक ड्रास्टिक चेंज उसमें आया था। क्वेश्चन नंबर थ्री है, discuss the ideologies of Karl Marx regarding socialism in your own words. तो कार्ल मार्क्स की क्या विचारधारा थी सोशलिज्म को लेकर।
So Karl Marx was one of the was of the opinion that peaceful revolution should be done for economic and social equality. Karl Marx का ओपिनियन था कि सोशल और इकोनॉमिक इक्वलिटी के लिए पीसफुल रेवोल्यूशन होना चाहिए। And if this and if this does not change the armed revolution should be done. और अगर ये पीसफुल नहीं होता है तो जो है आर्म्स उठाने चाहिए, यानी हमें हथियारों के साथ रेवोल्यूशन लाना चाहिए। The main aim of Karl Marx was to establish a classless society. उनका मेन एम क्या था कि वो एक क्लासलेस सोसाइटी जो है वो डेवलप करना चाहते थे। Next and last question, describe the course of spreading of socialist ideas in Europe. ठीक है, यूरोप में जो है सोशलिस्ट आइडियाज़ वो कैसे स्प्रेड हुए वो डिस्क्राइब करना है। फर्स्ट रहेगा, by the eighteen seventies socialist ideas spread through Europe. To coordinate their effort they formed an international body. उन्होंने इंटरनेशनल बॉडी बनाई, नेमली the second international. ठीक है, उसके बाद क्या हुआ, worker in England and Germany began forming association to fight for better living and working condition. England और जर्मनी में एसोसिएशंस बनने लगे अपनी कंडीशंस को सुधारने के लिए। उसके बाद क्या हुआ, जर्मनी में these Germany में क्या हुआ, in Germany these association worked closely with the Social Democratic Party and helped it to win parliamentary seat. Germany में जो है एक सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी बनी जो, और जो ये एसोसिएशन थे ये उसकी हेल्प करते थे पार्लियामेंट में सीट्स को विन करने के लिए। By nineteen hundred five socialist and trade union form a labour party in Britain and socialist party in France. France में सोशलिस्ट पार्टी बनी, लेबर पार्टी बनी ब्रिटेन में, ठीक है, नाइनटीन हंड्रेड फाइव में। तो इस तरह से जो है आपको ये पॉइंट्स लिखने हैं, clear, which describe the course of spreading of socialist ideas in Europe, की किस तरह से सोशलिस्ट आइडियाज़ जो है वो फैले थे। सो ये थी आपकी आज की बच्चों Sst की worksheet. I hope सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So thanks for watching, have a nice day.